दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल success rojgar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार जीविका विभाग के अंतर्गत निकाली गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में। आवेदन कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस इसमें समझाएंगे। साथ ही साथ इसके लिए क्या eligibility criteria होना चाहिए, किस तरीके से इसमें सिलेक्शन होगा, आयु सीमा क्या रहेगी और इसमें कौन कौन से पद के लिए भर्ती आई हुई है, कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। सो दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलता रहे। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी किए। सो, जैसा कि दोस्तों स्क्रीन पे आप सभी लोग देख सकते हैं कि हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन जारी किया गया वहाँ पे, और ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है ये जीविका विभाग के अंतर्गत निकाली गई है, Bihar सरकार के अंतर्गत, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे ये सभी जानकारी दिया गया है कि an opportunity for young and talented professionals के लिए यहाँ पे भर्ती निकाली गई है। और इसमें सभी जानकारी ए टू जेड प्रोवाइड किया गया है कि ये भर्ती किसके लिए निकाली गई है, कितना सीट निकाले गए हैं, कंप्लीट क्लियरिटी यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे तो लिखा गया join us and join us in realising this dream, current opening for young professional thirty four position as per below table. यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें बताया गया है कि इसमें यंग प्रोफेशनल के चौंतीस पोस्ट निकाले गए हैं, जिसके माध्यम से यहाँ पे कैटेगरी वाइज सीट को डिवाइड किया गया, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ये जो भर्ती निकाली गई है दोस्तों, ये भर्ती के लिए आपका eligibility criteria क्या होना चाहिए वो यहाँ पे एक एक करके जानकारी दिया गया है कि eligibility criteria minimum three years of post qualification relevant work experience and not more than thirty years of age as on thirteenth February two thousand twenty four, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है। इसके साथ साथ आगे जो बताया गया है एंड सी या he should be passed out from the following institute before first January two thousand twenty four, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि मैक्सिमम जो है आपका तीन साल का पोस्ट qualification आपका होना चाहिए और रिलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए and not more than thirty years of age as on thirteen February two thousand twenty four, यानी कि तेरह फरवरी दो हज़ार चौबीस के पहले पहले आपका ये चीज़ होना चाहिए, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पे देखेंगे तो मैक्सिमम जो कि यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी पर मंथ वो संतावन हज़ार पाँच सौ यहाँ पे मिलेगी, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो इसको आप चाहे तो रीड कर सकते हैं। इसके लिए क्या eligibility criteria होना चाहिए, qualification, तो पोस्ट ग्रेजुएशन या बीटेक आपका है तो इन सभी चीज़ों के लिए आप आवेदन कर पाएंगे, जो कि यहाँ पे एक एक करके बताया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पे देखेंगे आगे जो बताया गया है डी नंबर में तो Bihar agriculture university Sabour, Sanjay Gandhi institute of, इसके बारे में आप रीड कर सकते हैं। इसका जो पीडीएफ है अपने Telegram channel में प्रोवाइड करा देंगे, तो वहाँ से आप इजीली इसको देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल इसमें जो मेन पॉइंट है, मेन टॉपिक आपको समझने वाली है, वो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। जिसमें यहाँ पे लिखाया गया है और लिखा गया है कि only short listed candidate will be called for group discussion and personal interview, यानी कि इसमें ओनली शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को ही called for group discussion and personal interview के लिए यहाँ पे बुलाया जाएगा, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पे जानकारी दिया है selection process की, इसमें selection process किस तरीके से होगी, तो यहाँ पे बताया गया है पहला group discussion followed by personal interview, यानी कि एक तो आपका ग्रुप डिस्कशन होगा और फॉलोड बाय पर्सनल इंटरव्यू के आधार पे यहाँ पे आपको इसमें सिलेक्शन लिया जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे बताया गया the includement in is expected to bring with them their original educational qualification certificates category if applicable and experience certificate at the time of interview. आपको इंटरव्यू के दौरान जो कि इसमें सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको सर्टिफिकेट्स जो भी है वो आपको लाना एंड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको लाना अनिवार्य होगा, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है। इसके साथ साथ आगे जो बताया गया इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो last date for receiving application चौदह days from date of publication, यानी कि चौदह दिनों के अंदर आपको इस फॉर्म का जो डेट है उससे चौदह दिनों के भीतर आपको इसमें अप्लाई करना होगा। Tentative date group dis discussion and personal interview जो होगा मई या जून टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में आपको होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया। अप्लाई किस तरीके से करना है, तो candidate should apply in prescribed format available in the following link, यानी इस लिंक के माध्यम से आप सभी लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। नोट में यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि candidate who has applied early vide advertisement PR number इतना दिया गया है 2023 to 24 date 21 February 2024 need to re apply, जो कि यहाँ पे दिया गया है कि 21 फरवरी 2024 से आप सभी लोग री अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे जानकारी दिया गया है। फिलहाल बात करें दोस्तों कि ये जो वैकेंसी निकाली गई है इसके माध्यम से आप सभी लोग कैसे इसमें अप्लाई करेंगे वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे इसका ऑफिशियल साइट है, ऑफिशियल साइट पे चलते हैं और वहाँ से क्लियरली बताते हैं कि आप इसमें किस तरीके से अप्लाई कर पाएंगे। सो दोस्तों आपको सिंपल गूगल पे आना है और वहाँ पे आने के बाद सर्च करना है B R L P S career. Simply सा इतना सर्च करने के बाद आपके सामने सबसे पहला जो वेबसाइट खुलेगा B R L P S dot in slash career, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है सबसे पहले वाले साइट पे, जो कि हम यहाँ पे चलते हैं सीधा। और यहाँ पे आने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और ये लोड जैसे ही हो जाता है आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं।
थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने सिंपली सा कैरियर वाले सेक्शन में यहाँ पे एक चीज़ दिखाई देगा, B R L P S recruitment for young professional closing date 2024, तीसरा महीना 21 तारीख को ये क्लोज हो जाएगा, जो कि यहाँ पे दिया गया है। तो यहीं से आपको इस पर सिंपली सा क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक लिंक आपको देखने को मिलेगा, click and apply to this link. इस लिंक के माध्यम से आप सभी लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे और जो एडवर्टाइजमेंट हम अभी बात कर रहे थे वो एडवर्टाइजमेंट यहाँ से आप सभी लोग डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपल है। तो यहाँ से आने के बाद आपको सिंपली सा लिंक वाले जो सेक्शन है इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इसका ऑफिशियल साइट खुलेगा। इसका ऑफिशियल जो अप्लाई करने की प्रोसेस है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि आप देखेंगे तो जीविका के अंतर्गत ये निकाली गई भर्ती है, जो कि यहाँ पे लिखा भी गया है, जिसको आप रीड कर सकते हैं। इसके साथ साथ इसमें अप्लाई आप किस तरीके से करेंगे वो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है, जिसको आप यहाँ से रीड कर सकते हैं। तो इसमें आपको सबसे पहले जो कि यहाँ पे दिया गया है, read the advertisement carefully before applying for any position, यानी कि आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको केयरफुली एडवर्टाइजमेंट को रीड करना जरूरी है, आवश्यक है, जो कि यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद after final submission of application form no changes afterwards with will be accepted in any curriculum, जो कि यहाँ पे दिया गया है। तो बताना चाहेंगे कि इसमें अगर आप फाइनल सबमिट करते हैं तो आप किसी भी तरीके का इसमें चेंज वगैरह नहीं कर सकते हैं, जो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन दिया गया है। तीसरा मेजर प्री प्रिपेरेंस जो कि यहाँ पे दिया गया है, तो जिसको आप रीड कर सकते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ों की आपको आवश्यकता लगने वाली है। फिलहाल बात करते हैं कि इसमें आप सभी लोग किस तरीके से अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे जो आप देखेंगे, आप न्यू रजिस्ट्रेशन अभी तक अगर नहीं किए इसके लिए तो आपको सिंपली सा एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन अप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन पे सिंपली सा क्लिक करना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक और पेज खुलकर आएगा, जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं यंग प्रोफेशनल का पोस्ट देखने को मिल जाएगा और यंग प्रोफेशनल ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्टेड है। आपको यहाँ पे बस क्या करना है, अपना नेम को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। इसके साथ साथ are you domicile of Bihar, अगर यस है तो यस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज नो पे क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे सिंपली सा अपना नाम डाल देते हैं। तो यहाँ पे सिंपली सा हम अपना नाम डाल देते हैं चंदन कुमार, ओके। और यहाँ पे डालने के बाद सिंपली सा यहाँ पे देख सकते हैं डोमिसाइल ऑफ Bihar, तो हम सिंपली सा यस पे क्लिक करेंगे। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो हो जाएगा। और यहाँ पे आने के बाद यहाँ से आपको अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से सिलेक्ट करना है और एज यहाँ पे जो कि बताया गया ईयर्स मंथ डेज आपको क्या है वो यहाँ पे डालना है, आधार नंबर डालना है, मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है दोस्तों, और ईमेल आईडी डाल के सेंड ओटीपी पे आपको सिंपली सा क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे वेट करते हैं और इसको डालने के बाद फिर आगे की प्रोसेस आपको समझाते हैं।
सो, यहाँ पे दोस्तों बेसिक डिटेल हम डालने के बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डालने के बाद ईमेल आईडी को वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे हमसे पूछ रहा है यहाँ पे जनरेट अ पासवर्ड। यहाँ पे सिंपली सा आपको अपना पासवर्ड को जनरेट करना है। पासवर्ड जनरेट करने के बाद कंफर्म पासवर्ड आपको करना है। तो हम इसको करने के बाद सबमिट पे क्लिक करके इसके बाद आगे की प्रोसेस आपको समझाते हैं। इसके बाद फाइनल सबमिट करेंगे और फाइनल सबमिट करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है are you sure want to submit, हम करेंगे ओके पे क्लिक और ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो हो जाएगा जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे आने के बाद सिंपली सा यहाँ पे देख सकते हैं कि successful created your profile, your applicant ID is इतना, please use this ID for login. यहाँ से सिंपली सा हम इसको कॉपी कर लेंगे और इसको कॉपी करने के बाद सिंपली सा आगे हम आपको समझा देते हैं कि आगे इसको करना क्या है। तो फिलहाल यहाँ पे सिंपली सा इसको कॉपी कर लेते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। ओके, सो वहाँ पे आने के बाद जैसे आपका एप्लीकेशन आईडी जो सक्सेसफुली क्रिएटेड हो जाता है तो यहाँ पे आपको सिंपली सा अपना जो एप्लीकेशन आईडी है उसको सिंपली सा यहाँ पे डालने के बाद पासवर्ड डालने के बाद आपको सिंपली सा यहाँ से क्या करना है, लॉगिन कर लेना है। और लॉगिन करने के बाद फिर आगे की प्रोसेस को आपको सिंपली सा प्रोसीड करना है। और इसके बाद सिंपली सा लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे यहाँ से आप अपने जो इसमें फॉर्म फिलअप करने का जो प्रोसेस है वहाँ पे आप पहुँचेंगे और वहाँ से जाकर आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो है मेरा इनवैलिड यूजर आईडी बता रहा है, तो यहाँ से मैं इसको लॉगिन करके फिर आगे की प्रोसेस आपको उसी तरीके से करना है जो कि मैंने आपको समझा दिया है। तो यहाँ से आप सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। आई होप उम्मीद करते हैं कि आपको कंप्लीट क्लियरिटी मिल गई होगी कि इसमें अप्लाई किस तरीके से आप सभी लोग कर सकते हैं। और किसी भी तरीके का अगर डाउट आता है तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, आपको प्रॉपर रिप्लाई मिल जाएगा। हम मिलते हैं इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बने हमारे साथ। Wish you all the best and love you all. Thank you so much.